तो कैसे हो सब अच्छा होगा करोना काल कट ही जाएगा लेकिन पढ़ते रहना क्योंकि आप यह इस वार तो बच गया सीवीएसी वाला बोर्ट विहार बोर्ट वाला को तो कुछ झेलना पड़ा हम लोग बात करना है इन औरगेनिक केमेस्टी का और इन औरगेनिक केमिकल बॉंडिनन स्टारट करने जा रहे हैं में समझ केमिकल बॉंडिंग मोड़न कंसेट ऑब इतक जो कुम बात किये वे एक लासिकल कॉंसेप्ट समझा रहे थे बैलेंस लेविस और स्ट्रक्चर कि मोडर्न कॉंसेट क्या है क्लासिकल कॉंसेप्ट और केमिकल बांडिंग फेल्टू एक्स्प्लेन फॉलोइं फेनोमेन पाहिदार नेचर ऑफ फॉल्स इने मॉलिक्यूल एक मॉलिक्यूल में किस टेप का फॉर्स होगा एक मॉलिक्यूल में इलेक्ट्रोन का एरेज्मेंट किस तरह से होगा जैसा कि अब आपको हम एक CL दिखाएं उसमें इलेक्ट्रोन का कोई राइमेंट नहीं NH3 दिखाएं किसी तरह का structure बना लेते थे Geometry of Molecule जदि आप से हम कहें आम तो आम का geometry आम का structure पाचान जाईएगा दुनिया में कुछ भी नाम लिया जाए सब का कुछ न कुछ geometry a structure है तो इसके बारे में classical concept में नहीं बात किया गया Magnetic property of Molecule, Magnetic मतलब ये Magnet के तरफ attract होगा या रिपेल होगा इसके बारे में कुछ बात नहीं किया गया Bond Length यानि दो एटम के बीच का दूरी क्या होगा उसके बीच energy क्या होगा Incomplete Octate and Expansion of Octate क्यों ऐसा होता है जो incomplete में भी अस्टेवल और आठ से जैदे में भी अस्टेवल इस सारी बात का जानकारी हम लोगों को कौन सा concept में मिलेगा Modern Concept of Chemical Bonding में ठीक है तो वीडियो को पॉस कीजिए, नौट कीजिए ये भाव डिमेरिट्स आर एक्स्प्लेइन बाइट टू थियोरी Valence Bond Theory जिसको हम भी भी टी कहेंगे और दूसरा Molecular Orbital Theory Valence Bond Theory इट वाज गिने बाइटलर एंड लॉंडॉन बट इक्स्प्लेइन बाइट पॉलिंग अफ्लेटर्स According to Valence Bond Theory, Co-Valent Bond is formed by overlapping of Valence Atomic Orbital यानि इससे पहले जो हम लोग Co-Valent Bond कहते थे जो formation होता है वे किसके सहारे तो Electron का सियरिंग का बाद कर रहे थे लेकिन अब कहा जा रहा है जो Co-Valent Bond का formation जो है वे overlapping of Valence Atomic Orbital सी होगा अब ये बात आगे हम समझाएंगे पहले point out कर देते हैं जो BVT में क्या exemption किया गया है ठीक तो चले हम लोग point अभी note करते जाएं थोरा सा समझते जाएं फिर हम बाद में आगे चलकर के इसको बताएंगे एक साथ An atomic orbital of one atom containing one electron overlaps another atom containing one electron with opposite spin तो एक atom के पास unpaired electron जड़ी है एक electron है तो भी overlap करेगा दूसरे electron atom से लेकिन दोनों electron एक दूसरे का opposite spin होना चाहिए अब ही आप लोग सिर्फ note कर लिजे और हम तो आगे जब बोल देंगे तो उसके बाद दो तीन वार आप देख लिजेगा और समझाएंगे तो आ जाएगा समझ में Condition for overlapping an atomic orbital must contain unpaired electron अब unpaired electron क्या है वे सारा बात समझा देंगे electron having opposite spin तीसरा नमबर only properly oriented atomic orbital involved in overlapping greater the extent of overlapping a stronger will be bond तो अभी सिर्फ आप अभी note करते जाएए हम जहां पे कहेंगे जो आप देखिए गड़ से तो देख करके फिर हम समझाएंगे ठीक तो extent of overlapping depend on types of atomic orbital which involve in overlapping nature of overlapping atomic orbital जब combine करेगा तो molecular orbital और जैसे ही combine करता है तो प्रोसेस इक्सो थर्विक होगा heat release होगा overlapping causes delocalization of electron which in terms greater the stability and lower potential energy paired electron in atomic orbital may at first be unpaired in excited state than of overlapping takes place ठीक है तो अब इससे आप note करते जाएए हम लोग एक आएक बाद में समझेंगे ठीक ना इसलिए घवराना नहीं है due to overlapping atomic orbital molecular orbital is formed यानि atomic orbital किस में बदल जाता है molecular orbital में अब चलिए देखिए इससे बात कुछ तो समसे पाहले यह जो sub-orbit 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 parallel orbital और same यह जितने भी term हम को जबद होगा सब बात करेंगे आप क्या कीजे दो बार तीन बार उसको पढ़ लिजे सारा term हम बात करेंगे sub-orbit s के पास orbital एक होता है और shape इसका कैसा होता है spherical यह कभी हम लोग देख चुके है p के पास orbital कितना 3 यानि 3 box और shape कैसा तो इसका नाम क्या है dumb bell रटना पढ़ेगा हलांकि हमको जरुवत पढ़ेगा cable s और p का लेकिन d का भी बात कर लेते हैं तो d के पास orbital कितना तो 1,2,3,4,5 और इसका shape कैसा तो double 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 dumbbell इतना याद रखना है ठीक है विडियो को pause किजिए note किजिए तो जैसे ही हम लोग को कहा जाए अभर लैपिंग तो अभर लैपिंग के लिए सबसे पहला condition है जो उस atom के पास unpaired electron होना चाहिए और यह unpaired और paired क्या है यह configuration से पता चलेगा तो baradium का atomic number 4 configuration 1 S2 2 S के पास हम जानते हैं सबसे पहले तो यह जान लीजिए यही क्या है balance seal balance shade या orbit और इसके पास जो यह देख रहे हैं इसको नाम दे रहेंगे balance electron ठीक है तो S के पास एक box यानि एक orbital होता है और इस orbital में जान दीजिए जैदे से जैदे 2 electron यह clockwise मानिए एंटी clockwise यह clockwise अभी जो यह electron देख रहे हैं paired electron it is paired electron लेकिन अब हर labbing में हमेशा unpaired electron ही participate करेगा तो इसका मतलब यहां पे यह participate नहीं करेगा और जब यह participate नहीं करेगा तो situation में यह overlapping कर रहा है तो यह configuration है यह ground state state अब हम चले जाएंगे कौन सा state में excited state में जब excited state में बात करेंगे तो 1s2 2s1 2p यह जो 2p कितना में अंप अंप इलेक्ट्रों क्रियेट करता जो यह unpaired electron इसमें कैसे कैसे आया यहां कोई unpaired electron नहीं है तो उस situation में excited में जाएंगे आजदी किसी के पास unpaired ही तो excited में ले जाने की कोई जरुवर नहीं है ठीक तो वीडियो को pause कीजिए not कीजिए types of overlapping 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 को दो भाग में divide किया गया एक को कहा गया axial overlapping या head on overlapping या in to in face to face दूसरे का नाम है lateral overlapping lateral overlapping और इसी कौन लोग किस नाम से जानते हैं शायद राइज overlapping के नाम से जानते हैं सब से पहला बात करने जा रहे हैं axial overlapping overlapping और axial overlapping में कौन-कौन तो SS overlapping तो पहले आप वीडियो को pause कीजिए note कीजिए उसके बाद आगे हम बढ़ते हैं तो जबी हम लोग SS overlapping कहेंगे तो एक atom जिसके पास s orbital में एक electron होगा और वे मानिये जो anti clock byte है तो दूसरा जो item है उसके पास भी एक electron होगा और वे कैसा anti clock byte जबी इस तरह से दोनों मिले यह दो electron आ गया और यह जो दो electron देख रहे हैं यह overlapping area में आ गया और यहां पे यह जो bond बना इसको ही हम लोग कहेंगे sigma bond क्या समझे बाद जो EVS orbital और यहां पे जो यह प्रोसेस देख रहे हैं यह ही है overlapping समझ गए बात को लेकिन बास्ता में यह ऐसा नहीं होता है यह तो हम लोग समझने के लिए बात किये यह जड़ी बात करेंगे real तो इस तरह से हम दिखाएंगे ऐसा अब इसमें और इसमें क्या अंतर है यह एक boundary line indicate करता है लेकिन यह बास्ता में electron के पास boundary line नहीं होता है तो जड़ी हम यह बात करें तो यहां पे हम देखेंगे जो यह बन रहा है यह molecular orbital बन रहा है क्या बना molecular orbital और यहां पे यह जो देख रहे हैं यह इसका नाम है inter atomic axis यह inter atomic axis के नाम से जाना जाएगा तो बदमासी जड़ी किये तो जड़ी हम लोग यह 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 इंटर यह जड़ी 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 example h2 यानि h2 में कौन सा overlapping होता है ss overlapping होता है अब चलिए हम h2 को explain करके देखते हैं जो कैसे ss overlapping का बात किया गया है पहले वीडियो को pause कीजिए note कीजिए ठेक चलिए बहुत importance बात कर रहे हैं यह bt balance theory जैसे ही आपसे कहा जाए balance theory के अनुसार ovalent bond का formation कैसे होता है तो क्या कहिएगा overlapping of atomic orbital ठीकना और कौन सा atomic orbital participate करेगा तो जिसके पास unpaired electron को चलिए अचा से यह हम लोग जानते हैं जो h2 होता है तो यह जो h है 1s1 और 1s1 मतलब एक electron या तो clockwise समझ लीजिए या नहीं तो anti clockwise तो यह दिखा भी एक कैसा anti clockwise यह anti clockwise है घरी के लुक्री दिशावे दूसरा h1s1 और दूसरा h जदी यह इससे combine करता है तो electron कैसा होना चाहिए यह निश्चित रूप से clockwise होना चाहिए और जैसे ही दोनों आएगा तो इस तरह से अब हर lap कर जाएगा तो edge और edge का formation हो जाता है edge edge यह कौन सा bond और कहा जाए किसके मिलने से बना हुआ है तो s of her laping से बना हुआ है तो वीडियो को pause कीजिए note कीजिए अगला अब her laping लेते हैं s p of her laping तो s होगा और दूसरा p यह दोनों के पास unpaired electron यानि दो in time जिसमे एक के पास s orbital और दूसरे के पास p orbital p का जो यह देख रहे हैं यह tumble है cylindrical arrangement और यही point जो देख रहे हैं यह node है जब यह इस तरह से मिले ऐसा तो यह घटना क्या कहलाता है वालू अब her laping यह कौन सा bond बना sigma bond बना और यहां पे जो यह जो पाइंट देख रहे हैं यही कहलाएगा node तो ज़ली sp overlapping होगा तो उस situation में एक node का formation होता है थे अब इसी बात को हम लोग क्या करेंगे यह दो part में जो बटा हुआ है एक को बढ़ा कर देते हैं है ना अब जब यह बढ़ा कर देते हैं तो यह एक्स y-axis और यह रहा z-axis और यह आज़ा इस में थोड़ा change करना होगा यह z और यह x क्योंकि यह जो p है वे p-z माना गया है क्या समझे बात जैसे ही हम लोग p orbital कहते हैं p sub orbit तो p sub orbit के पास कितना orbital होता है 3 यह बीच बाला है यह x y इसको y का सकते हैं और इसको x का सकते हैं लेकिन यह z जो का क्यों रहता है तो by convention यह मान लिया गया है जो sp overlapping यानि जहां sigma bond का sp overlapping कौन सा एक जियल का बात कर रहा है उस case में कौन सा orbital involved होगा तो z orbital involved होगा यानि यहां पर हम इसे लिए का दिये यह x z है तो जदी हम लोगों से कहा जाए जो sp overlapping हुआ है तो क्या-क्या point मिलेगा जो इसमें cylindrical arrangement होगा electron का दूसरा one nodal plane one nodal plane which is perpendicular to bound axis यही बात समझना है यहां पे nodal plane है और यह perpendicular है किसका bound axis का perpendicular मतलब समझके है 90 degree तो one node मिला और cylindrical arrangement example CLHL यह point out कर देते हैं पहले वीडियो को pause कीजे note कीजे तो sigma electron symmetry at z axis जो ही देख रहे हैं cylindrical symmetry electron distribution cylindrical इस तरह से arrangement को cylindrical कहा गया है sigma bond is form यानि estis जो अब हर overlapping होगा ideal sigma bond there is one nodal plane which is perpendicular to bond axis example यह सब रहा तो फिर again हम HF में explain करके देखते हैं पहले आप लोग वीडियो को pause कीजिए नोट कीजिए तो इससे पहले बाला में क्या देखे थी जो spherical symmetry और इसमें electron का arrangement कैसा है cylindrical यानि जैसे ही P block P suborbit आ जाए P orbital आ जाए तो वे cylindrical arrangement होगा HF तो HF जब कहेंगे तो यहां पे हम क्या देख रहे हैं जो hydrogen 1s1 यहां पे एक electron है और 1s2 2s2 2p atomic number 9 है तो इसी लिए इस तरह का पहले एक-एक करके electron तो 3 4 5 unpaired electron यहां भी 1 है यहां भी 1 है तो जब ही 2 atom overlapping करेगा तो सबसे पहला condition गुए जो balance से सेल में electron है वे unpaired होना चाहिए unpaired है लेकिन दोनों एक दूसरे का opposite होना चाहिए तो मान लीजिए जो यह clockwise तो दूसरा क्या मान लीजिए anti clockwise और जब यह anti clockwise है तो दोनों आपस में यह क्या कर जाएगा आपस आपस कर जाएगा तो इस तरह से यह जो हम hf बात करेंगे तो सबसे पहले sigma bond और यह कौन सा overlapping के मिलने से बना हुआ है sp overlapping के मिलने से बना हुआ है तो वीडियो को pause कीजिए note कीजिए p p overlapping p p overlapping में p यह safe हो गया जदी इस तरह से positive दोनों एक साथ हो यानि दोनों एक साथ हो तो इस समय overlapping होगा overlapping occurs इसमें भी overlapping होगा लेकिन एक positive और दूसरा negative तो उस समय no overlapping उस समय किसी टाइब का कोई overlapping का घटना नहीं होगा ठीड तो चलिए अब हम बात करते हैं यह p यह z है दूसरा यह z है जैसे ही overlap करेगा तो देखिए कैसे overlap करेगा ऐसा है ना यह दोनों के पास अंपियाड इलेक्ट्रॉन होगा और जदी यह overlap किया यहां पे कौन सा bond बनेगा sigma bond और यह जो देख रहे हैं यह कौन सा point है nodal point और यह nodal point जो है bond axis के जहां bond बना है उसके परपेंडी cooler है है तो इस तरह से हम लोग PP overlapping जैसे ही हम लोग कहेंगे 2CL 2PR 2I2 ठेक तो वीडियो को पाउस कर लिए फिर एगेन हम point note कर देते हैं तो इसमें हम क्या करेंगे sigma bond का formation होगा cylindrical symmetry electron distribution there are two nodal plane which are perpendicular to bond axis example यह रहा अभी आपको दिखाए है जो यह जो f का electronic configuration उसमें unpaired electron one था ना तो इस तरह से formation करेगा ठेक तो अब हम लोग आगे बात करें next तो lateral overlapping और lateral overlapping में हम लोग pp overlapping का बात कर रहे हैं तो यह p orbital यह px है तो दूसरा भी px होना चाहिए तो इस तरह से जदी overlap करे तो इसका ही नाम रख दिया गया lateral overlapping और इस lateral overlapping के कारण कौनसा bond का formation होगा pi bond का formation होगा यहां भी यहां भी two nodal plane है लेकिन way bond axis के parallel है यहां और यहां node है ना लेकिन way bond axis के parallel है जदी हम यह py लेंगे तो यह भी क्या लेना परेगा py अब कहेंगे आप सर जी आप z क्यों नहीं दिये तो हम लोग देखे हैं जो z जो है sigma bond में participate हुआ है ठीकने तो इस तरह से जैसे ही हम लोगों को lateral overlapping कहा जाए तो हम कह रहेंगे जो कौनसा bond का formation होगा pi bond का और जदी axial overlapping कहा जाए तो किस bond का form होगा sigma bond का sigma bond strong होता है किस के पेच्छा pi bond के पेच्छा क्योंकि sigma bond में overlapping area जैदा होता है ठीक तो विडियो को pause कीजिए इसको अच्छा इसमें और जो है किस तरह से दिखाया जाएग इस pi bond को यह इस तरह से represent किया जाता है यह जो देख रहे हैं इसको हम क्या कहा देंगे inter atomic axis यानि क्या कहेंगे inter atomic axis तो विडियो को pause कीजिए note की तो letter of overlapping में हम क्या कहेंगे जो pi electron are delocalized involved to the plane axis and below to the plane of bond axis so nodal plane is parallel to the bond axis पहले ही कह दिए इसका इस जामपा ले लिजिए M2O2 ठीप तो विडियो को pause कीजिए note कीजिए और इससे related कुछ importance बात पहले कर लेते हैं तो हम लोग क्या देखे जो sigma bond और pi bond देखे समझे न जो sigma bond का formation कौन सा overlapping से तो axial से और pi bond का overlapping से तो lateral से जहां कहीं भी जहां कहीं भी single bond होगा यह हमेशा sigma होगा यह single covalent bond ठीकना है तो यह sigma और जदी double bond होगा यह double covalent bond double bond तो 1 sigma और 1 pi और जदी triple bond होगा triple bond तो उसमें 1 sigma और 2 pi केलियर हो गया तो हम लोग चेक कर लेते हैं एक पे CH4 पहुत ही famous आपसे कह दिया जाएगा जो number of sigma bond और number of pi bond है ना 12 वाले जो लोग है उसको भी पूछ दिया जाता है competition में तो है ही तो सबसे पहले आपको clear cut structure जानना होगा ऐसा होगा जैसे ही single bond सिगमा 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 तो number of sigma bond is equal to कितना बोलेंगे 4 और number of pi bond is equal to कितना बोलेंगे जी ओ क्यों क्योंकि pi bond तो तब होगा नोट कीजिए और कुछ question लेते हैं तो इसमें जो एक question और हम बता देते हैं फिर आपको hw देते हैं क्योंकि जदी परहाई हो रहा हो और hw नव मिले तो फिर उस परहाई का कोई मजा नहीं वे एक मजाक होता है पता है ना चलिए देखिए hno3 नाम है इसका nitric ac structure ध्यान से देखते रहिए जहां कहीं लिए single bond क्या कहा देंगे sigma bond sigma bond यह pi bond आ गया और यह sigma और यह coordinate है वे sigma समझे है पार तो number of sigma bond कितना इसमें कहा देंगे एक दो तीन चार है ना और number of pi bond number of pi bond कितना कहा देंगे तो one एक और एक और ले लेते हैं ac t1 देख लिए sparing बताईए इसका फर्मूला क्या होगा तो c2 h2 आपसे पूछ दिया जाएगा जो बताईए इसमें sigma bond कितना होगा pi bond कितना होगा तो सबसे पहले हम लोगों को structure जानना होगा जब तक structure नहीं जानेंगे तब तक कोई उपाई नहीं है तो एक दो तीन यानि number of number of sigma bond कितना मिला तो 3 और number of pi bond कितना मिला तो 2 क्योंकि ये तो pi bond होगा तीक है तो विडियो को pause किजिए note किजिए इसी पर हम hw दे देते हैं तो ये रहां आपका hw क्या find करना है sigma और pi bond वाटसब कित्रू आप भेजेंगे भेजने वाले तो बच्चे बहुत कम है समझ गया ना सब बात बनाने वाले हैं इसी लिए ये अखाश के ली का structure दे दिए तीक है चाहिए next आगे बढ़ते हैं तो strength of sigma bond strength of sigma bond में pp, sp और ss लेकिन ध्यान रहे ये कब valid होगा valid for same orbit number जदी orbit number क्या हो same हो तो उस situation में valid होगा कहने का मतलब 2p, 2p उसके बाद 2s, 2p, 2s, 2s ठीक है extent of overlapping directly proportional closer to the nucleus जितना ही nucleus के करीब होगा है उतना ही extent, उतना ही stability जैदा होगा तो 1-1, 1-2 नहीं समझे बाद 1s, 1s 1s, 2s 2s 2s, 2s 2s, 3s 3s 3s, 3s तो इस तरह से same ज़री sub-orbit लिया जाए तो बाद किया जाएगा क्या समझे बाद यहां बे यह आपको समझाए है हम ज़री sp और strength कहा जाए तो pp का क्या होगा जैदा होगा और strength जैदा इसका मतलब extent यह और contact एडिया जैदा होगा मिडियो को पॉस कीजिए not कीजिए pd-overlaping यह p-orbital और यह d तो जदी यह pd-overlaping इस तरह से हो हम लोग देखे हैं न डी का ऐसा हुआ है देखिए अब दिखाना थोड़ा तो यह हाँ पे यह जो overlapping है वे कौन सा bond बनता है तो का देखिए dpi bond dpi dpi bond क्योंकि जैसे ही दो contact area हो तो वहाँ पे हम का देखिए जो कौन सा bond का formation होगा बावू तो pi bond का d में d d x square y square d x square d x square y square जड़ी यह बहाँ लेब कर रहा है यहां पे यह कौन सा bond बन गया सीमा बन गया है ना तो इस तरह से ध्यान दीजिए d का जो फॉर्म है d का कितना फॉर्म है d x y d x z d y z d x square y square d z square यह आपको हम quantum number में समझाय हुए है तो इसमें किसी प्रकार से कोई restriction नहीं है लेकिन यह जो यह जो sigma bond बनेगा d के कारण d x square और y square से ही बनेगा ठीक है तो इस तरह से हम लोग और लापिंग का बार finished कर लिए एक और दिखा दें है यह d x y का देखिए ऐसा यह x और यह y है ज़िए ऐसा हो यह x यह y है दो जगा contact area है तो हम का रहेंगे यह d pi d pi bonding है तो अब हर लैपिंग finished हो गया कल हम बात करेंगे heavy decision बहुत बहुत importance जो dual में कास के हो या competition में या निश्चित दूरूप से question आता ही है नहीं आने का कोई गुंजाइस नहीं है ठीक है बस आज के लिए मैं तो